पिछले दो महीनों में HP ने काफ़ी इंटरेस्टिंग से लैपटॉप्स लॉन्च किए हैं और उन सभी की लिस्ट इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। ऐसे ही लैपटॉप जो कि काफ़ी सही हैं आज की डेट में, जो Value For Money है। Hello guys, I am Vishal from TechZonical. अब शुरू करते हैं। Best HP laptop का एक पुराना वीडियो भी है मेरा जो मैंने पिछले साल बनाया था, आप जाओ तो वो देख सकते हो, लेकिन उसमें से सारे laptop almost out of stock हो गए हैं या फिर वो अब नहीं मिल रहे हैं। लेकिन अब जो पिछले महीने में कुछ लैपटॉप्स लॉन्च हुए HP के, उन्होंने काफ़ी कुछ अच्छा किया है और बहुत ही सही लैपटॉप्स इन्होंने लॉन्च किए हैं इस बार। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आप इन लैपटॉप्स की लिस्ट वगैरह अपडेटेड देखना चाहते हो तो आप जा सकते हो, सिंपली गूगल पे टाइप कर सकते हो TechZonical. जो सबसे पहला रिजल्ट आएगा वो मेरी वेबसाइट है और यहाँ पर मैंने अभी लैपटॉप की कैटेगरीज बना दी हैं बाई ब्रांड्स और बाई प्राइस। तो ये तो मंथली अपडेटेड लिस्ट है वही है, लेकिन यहाँ पर HP laptops की मैंने लिस्ट पूरी बना दी है, तो आप यहाँ से भी जाकर चेकआउट कर सकते हो और फीचर्स वगैरह देखने में आपको थोड़ा आसानी हो जाएगी। मेरी वेबसाइट पे मैंने इसको इस तरह से कुछ लोकेट कर दिया है। इस वीडियो में मैं बहुत ही प्रीमियम रेंज की बात मैं नहीं करने वाला हूँ। मैं आपको 40 से पचास हज़ार और 50 से साठ हज़ार इन दो कैटेगरीज में ही लैपटॉप बताऊँगा, क्योंकि अक्सर हम इसी कैटेगरी के बजट वाले लैपटॉप्स लेते हैं। अब आपको बहुत ही प्रीमियम रेंज में जाना है तो उसमें ऑलरेडी बहुत अच्छे लैपटॉप्स हैं, आप जाकर मेरे पुराने वीडियोस चेक कर सकते हो, उसमें मैंने ऑलरेडी बता रखा है। उसमें इतना ज़्यादा भी रिवीजन अभी हुआ नहीं है, अगर कोई रिवीजन होता है तो मैं आपको वो भी बता दूंगा। लेकिन इस वीडियो में सिर्फ ये जो बजट और मिड रेंज वाले हैं ना उनकी बात करते हैं, क्योंकि ये काफ़ी इंटरेस्टिंग हो गया है। सबसे पहला जो लैपटॉप है लिस्ट में ये है forty one thousand eight ninety का D Y two five zero six T U. पिछले साल HP का एक लैपटॉप लॉन्च हुआ था D Y two five zero one T U. ये ना ऑलमोस्ट वही सेम टू सेम लैपटॉप है, बस मॉडल नंबर का थोड़ा सा फर्क है। यहाँ पर यहाँ पे मिल जाता है I three eleven generation का processor, two fifty six G B की एस एस डी और आठ जी बी की रैम, फोर्टीन इंच का इसमें I P S display है जो कि काफ़ी अच्छी बात है, और ये लाइट वेट लैपटॉप है। यहाँ पे आपको एक ईथरनेट पोर्ट भी मिलता है, ये बहुत सारे लैपटॉप में नहीं मिलता है। अब उस तरह से देखा जाए तो ये लैपटॉप इस प्राइस पॉइंट पे काफ़ी सही रहेगा। विंडोज़ 11 वगैरह इन द बॉक्स मिल जाएगा आपको। चालीस हज़ार के बजट में आप कोई लैपटॉप खरीदना चाहते हो तो ये आपका एक परफेक्ट चॉइस हो सकता है। अगला लैपटॉप जो मैं बताना चाहूँगा वो है HP का F Q one zero eight nine A U. इसमें लगा हुआ है राइजन थ्री फिफ्टी थ्री हंड्रेड वाला प्रोसेसर, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। पिछले साल एक लैपटॉप लॉन्च हुआ था F Q one zero two nine A U, exactly same to same laptop है, बस मॉडल नंबर का फ़र्क है यहाँ पर। इसमें आठ जी बी की रैम, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी लगी हुई है, I P S display भी आपको मिल जाता है, बैकलिट कीबोर्ड भी यहाँ भी मिल जाता है, तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा। अब देखो, आपको अगर इंटेल का ही प्रोसेसर चाहिए तो फिर तो आप ये लैपटॉप खरीदो, लेकिन अगर आप मान लो थोड़ा अच्छा लैपटॉप खरीदना चाहते हो अच्छे परफॉर्मेंस के साथ, राइजन थ्री जो है ना क्वाड कोर प्रोसेसर है, यहाँ पे आपको ज़्यादा कोर्स मिल जाते हैं तो मल्टीटास्किंग करना ज़्यादा आसान हो जाएगा।
अब उतने ही ऑलमोस्ट बजट में आपको ये लैपटॉप भी मिल रहा है, फास्ट चार्ज वगैरह का सपोर्ट तो है ही। अब एक बात और भी ध्यान में रखना आप कि यहाँ पे आपको ईथरनेट पोर्ट नहीं मिलता है, तो यहाँ पर एसडी कार्ड स्लॉट वगैरह तो है लेकिन ईथरनेट पोर्ट नहीं है। मान लो आपको कनेक्ट करना ही है तो फिर आपको यही खरीदना पड़ेगा, अदरवाइज़ आज की डेट में ऐसा नहीं है, हम लोग ज़्यादातर वाईफाई ही यूज़ करते हैं, ऐसा बहुत ही कम होगा कि आप लैन पोर्ट यूज़ करते होगे। फ़िलहाल एक वो ऑप्शन तो है। अगला लैपटॉप जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, मान लो अगर आप पंद्रह इंच का ही लैपटॉप खरीदना चाहते हो, आपको न्यूमेरिक कीपैड वगैरह की ज़रूरत है, तो उस केस में ये लैपटॉप काफ़ी सही रहेगा, D U thirty five sixty three T U. बस यहाँ पर आपको एक बात ध्यान में रखनी है, आई पी एस डिस्प्ले वगैरह तो है यहाँ पर, लेकिन वो फुल एच डी रेजोल्यूशन का नहीं है, तो यहाँ पर जो पिक्सल डेंसिटी है वो थोड़ी कम हो जाएगी, तो आपको ब्लरी से टेक्स्ट दिख सकते हैं कंपेयर टू जो और लैपटॉप्स मैंने बताए उनमें। इसमें थोड़ा पिक्सलेटेड दिखेगा। अगर आपको बहुत ही टेक्स्ट बेस्ड वर्क करना है तो मैं कहूँगा ये लैपटॉप बिल्कुल मत खरीदना, आपकी आंखों के लिए वो बहुत ही कंफर्टेबल नहीं होता है। इन केस आपको जस्ट मल्टीमीडिया कंजम्पशन के लिए ही लैपटॉप को इस्तेमाल करना है तो ही ये खरीदो, अदरवाइज़ मत खरीदो। लेकिन हाँ, आई पी एस डिस्प्ले है वो अच्छी बात है। बाकी यहाँ पर आपको प्रोसेसर भी ठीक ठाक सा मिल जाएगा, आई थ्री इलेवेंथ एडिशन मिल जाता है, तो बाकी सब कुछ ठीक है, बस यहाँ पर डिस्प्ले में थोड़ी सी प्रॉब्लम है। अगला लैपटॉप में जो आपको बताना चाहूँगा ये अगेन फोर्टी टू थाउजेंड का है और इसमें भी राइजन थ्री का प्रोसेसर लगा हुआ है, लेकिन ये पंद्रह इंच का अगेन है। Ryzen three fifty three hundred U नहीं है, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अब इसका क्या बेनिफिट है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ बेनिफिट ये है ना कि वन टी बी की हार्ड ड्राइव और टू फिफ्टी सिक्स जी बी की एस एस डी का कॉम्बो मिलता है आप आपको। ये थोड़ा सा पुराना ही लैपटॉप है, ऐसा नहीं कि अभी अभी लॉन्च हुआ है, ये थोड़ा सा पुराना मॉडल है, लेकिन मुझे एक लैपटॉप आपके लिए पिक करके यहाँ पे रखना था जिसमें आपको कॉम्बो ऑप्शन मिलता है, हाइब्रिड सा ड्राइव। तो क्योंकि आप में से बहुत सारे व्यूअर्स मुझसे पूछते रहते हो, तो फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज़ में I think this is a kind of best value for money अगर इनकेस आपको दोनों हाइब्रिड ड्राइव चाहिए। राइजन थ्री थर्टी टू फिफ्टी ये वाला प्रोसेसर लगा हुआ है, आठ जी बी की रैम है और बाकी यहाँ पर आई पी एस डिस्प्ले वगैरह आपको मिल ही जाता है, फुल एच डी रेजोल्यूशन का भी मिल जाता है, तो उसमें कोई शिकायत नहीं है। और यहाँ पर भी आपको इथरनेट पोर्ट वगैरह मिलता है, तो अच्छी बात है। ये सब कुछ यहाँ पर आपको मिल रहा है। तो ये लैपटॉप भी आपको फोर्टी टू थाउजेंड में लेना है तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और अब बात करते हैं दूसरी कैटेगरी की, जिसमें मैंने पैंतालीस से पचास हज़ार के बीच की बात करता हूँ। यहाँ पर जो दूसरी कैटेगरी है ये ऑलमोस्ट मिड रेंज कैटेगरी चली जाएगी, लेकिन इंटरेस्टिंग फैक्ट इज़ कि अभी हमें राइजन फाइव वाले प्रोसेसर के लैपटॉप मिल रहे हैं इस बजट में। तो सबसे पहला जो लैपटॉप मैं आपको बताना चाहूँगा, ये बहुत ही सक्सेसफुल लैपटॉप रहा है, इसलिए मैंने इसको लिस्ट आउट कर दिया है फिर से, और अभी भी ये अवेलेबल है मार्केट में, which is the fantastic thing.
I three eleventh generation के साथ साथ में फुल एच डी रेजोल्यूशन का डिस्प्ले, वो भी आईपीएस। इसके कुछ अल्टरनेटिव्स भी मैं बताऊंगा, लेकिन ये लैपटॉप आप तभी खरीदना जब आपको 15 inch IPS display full HD resolution पे चाहिए और आपको बहुत अच्छी परफॉर्मेंस नहीं चाहिए। इस लैपटॉप का मॉडल नंबर है F R two thousand six T U और इसमें लगा हुआ है आठ जी बी का रैम, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी और साथ में ये one point six nine K G का वेट, और इसमें आपको इथरनेट पोर्ट वगैरह नहीं मिलता है। बाकी सब कुछ अच्छा सा है इसमें। आईपीएस डिस्प्ले वगैरह इसमें आपको मिल जाता है। रैम जो लगी हुई है थोड़ी सी स्लो है, जबकि और जो नए लैपटॉप आए हैं उसमें थोड़ी सी फास्ट रैम लगी हुई है। तो ये सब बातें आपको ध्यान में रखनी होगी। 15 इंच में फुल एचडी का रेजोल्यूशन और साथ में आईपीएस, ये सब कुछ आपको इसी कॉम्बो में मिलता है। दूसरा एक और लैपटॉप है लेकिन उसमें ये सब नहीं मिलता है, वो मैं बताता हूँ आपको। अब forty seven thousand eight thousand में आपको एक लैपटॉप मिलता है HP की तरफ से F Q one zero nine two A U. इस पे मैंने एक स्पेक्स पे चर्चा का एपिसोड बनाया है, चाहो तो वो वीडियो आप जाके देख सकते हो। इस लैपटॉप में प्रोसेसर लगा हुआ है Ryzen five fifty five hundred U, जो कि एक हेक्सा कोर प्रोसेसर हो जाएगा। आपको almost close to forty eight thousand rupees में एक बढ़िया परफॉर्मेंस मिल जाएगी इस लैपटॉप में। दूसरी चीज़, यहाँ पर रैम जो लगी है थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ की रैम है, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी है, फुल एच डी रेजोल्यूशन है, आई पी एस डिस्प्ले भी है, यहाँ पर कोई भी कमी नहीं छोड़ी गई है। और साथ में आपको नंबर ऑफ़ पोर्ट्स वगैरह में भी कोई कमी यहाँ नहीं मिलती है। अच्छी खासी फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है और यहाँ पर बैकलिट कीबोर्ड का भी सपोर्ट दिया गया है। तो ये सारी बातों को ध्यान में रखते हुए ये काफ़ी अच्छा सा लैपटॉप बन जाएगा। इसमें भी इथरनेट पोर्ट नहीं है, वो चीज़ आप देख लेना। इथरनेट पोर्ट की आपकी ज़रूरत हो तो फिर ये लैपटॉप आपके लिए नहीं रहेगा। लेकिन उस पर सिर्फ एक नंबर ऑफ़ पोर्ट की वजह से लैपटॉप ना खरीदना तो थोड़ी सी बेवकूफ़ी वाली बात हो जाएगी। अगला लैपटॉप में जो आपको बताना चाहूँगा, ये इसी का ऑलमोस्ट वेरिएंट है, वो है HP की तरफ से आने वाला E Q twenty one forty four A U. ये लैपटॉप में भी सेम टू सेम वही राइजन फाइव का प्रोसेसर लगा हुआ है, आठ जी बी की रैम, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी। बस यहाँ पर दो कमियाँ हैं, वो ये है कि इसमें आपको बैकलिट कीबोर्ड नहीं मिलता है और दूसरा चीज़ जो इम्पोर्टेंट है वो है आईपीएस डिस्प्ले नहीं मिलता है। अब 15 इंच का आईपीएस डिस्प्ले आपको चाहिए तो फिर आपको HP का F R two thousand six T U लेना पड़ेगा। इसीलिए मैं बता रहा था कि क्यों मैंने उस लैपटॉप को अभी फिर से इनलिस्ट किया है। अब 15 इंच का आईपीएस डिस्प्ले लेना है आपको, डिस्प्ले पे प्रेफरेंस देना है तो आप F R two thousand six T U खरीदोगे, और अगर आपको ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए 15 इंच के लैपटॉप में तो फिर आप ये वाला लैपटॉप खरीदोगे। यहाँ पर आपको एक क्लैरिटी मिल जानी चाहिए। अब आपको अगर डिस्प्ले में प्रॉब्लम नहीं है तो फिर आप बिल्कुल एफ आर ये सब लैपटॉप छोड़ दो, आपको सिंपल आंख बंद करके ये वाला लैपटॉप खरीदना चाहिए F Q one zero nine two A U. ये काफ़ी सही लैपटॉप है, इसमें आईपीएस डिस्प्ले वगैरह सब कुछ मिल जाएगा, तगड़ी परफॉर्मेंस मिल जाएगी आपको। इस लैपटॉप से ज़्यादा सही लैपटॉप इस समय तो कोई भी नहीं है, मैं ये कह सकता हूँ। और जितने भी लैपटॉप है ना उसमें कुछ ना कुछ कमी छोड़ दी गई है, यहाँ पर कोई कमी नहीं, एक फिंगरप्रिंट रीडर नहीं मिलता है इस बात को छोड़कर।
आपको बाकी सब कुछ मिल जाता है जो चाहिए और एक अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है। फिंगरप्रिंट की इतनी ज़रूरत है तो उसके लिए दूसरा ऑप्शन मैं बताता हूँ, लेकिन वहाँ पर थोड़ा आपको पैसे भी ज़्यादा देने पड़ेंगे, ये भी बात आपको ध्यान में रखनी होगी। अगला लैपटॉप में जो आपको बताना चाहूँगा, पचपन हज़ार का ये लैपटॉप रहेगा E C zero zero thirty five A U. Exactly वही सेम टू सेम स्पेसिफिकेशन है जो F Q one zero nine two A U में थे। परफॉर्मेंस वाइज ये लैपटॉप सेम टू सेम रहने वाला है। कुछ मेजर डिफरेंसेस ये है कि आप पचपन हज़ार रुपये दे रहे हो, ऑलमोस्ट सात हज़ार रुपये एक्स्ट्रा, तो उसमें आपको क्या क्या मिल रहा है, एक अच्छी बिल्ड क्वालिटी, ज़्यादा अच्छी बिल्ड क्वालिटी मिल जा रही है। दूसरी चीज़, यहाँ पर आपको वाईफाई सिक्स का सपोर्ट मिल जा रहा है, तो आप ऐसे गीगाबिट राउटर वगैरह लगा रखे हो तो इसमें आपको जी बी पी एस की स्पीड मिल जाएगी, जबकि F Q one zero nine two A U में वो चीज़ नहीं मिलेगी। तो यहाँ पर आपको एक क्लैरिटी होनी चाहिए कि आपको एक बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी वगैरह अच्छी चाहिए ना, तो फिर आप E C zero zero thirty five A U पे जाओ। लेकिन आपको उतनी अच्छी बिल्ड नहीं चाहिए, नॉर्मल सा बिल्ड चाहिए, सिर्फ परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए, तो फिर आप अपने पैसे बचा सकते हो, ऑलमोस्ट सेवन थाउजेंड रुपीज़ बचा सकते हो। लिंक सभी लैपटॉप का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, आप जाकर वहां से चेकआउट कर सकते हो। अगला लैपटॉप में जो आपको बताना चाहूँगा E H eleven zero one A U, और ये लैपटॉप पंद्रह इंच का हो जाएगा। ये पहले वाला चौदह इंच का था और ये वाला पंद्रह इंच का हो जाएगा, तो आपको प्रेफरेंस सब डिसाइड कर लेना है। सेम टू सेम इसी लैपटॉप का ये दूसरा वेरिएंट है, यहाँ पर मैं रिपीट नहीं कर रहा हूँ चीज़ें को, वही same to same processor, S S D सब कुछ लगा हुआ है। लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा फ़र्क और भी है कि यहाँ पर वाईफाई सिक्स का सपोर्ट नहीं है, यहाँ पर सिर्फ ए सी स्टैंडर्ड का सपोर्ट है, ए सी स्टैंडर्ड, ए एक्स नहीं है। अगला लैपटॉप पे जो आपको बताना चाहूँगा, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग सा लैपटॉप है, again E C zero zero thirty three A U. अब इसमें क्या फ़र्क है, यहाँ पर आपको सोलह जी बी की रैम मिलती है, यही फ़र्क है, बाकी और सब कुछ सेम टू सेम है पहले जैसा। साठ हज़ार के अंदर में आपको सोलह जी बी की रैम इन द बॉक्स मिल रही है, आपको बाद में इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी नहीं करना है। और ये लैपटॉप काफ़ी बीस्ट लैपटॉप बन जाएगा, Ryzen five fifty five hundred U के साथ में आपको सोलह जी बी की रैम भी, इसीलिए ये मेरी लिस्ट में है, पहले भी रहा है। और एक अच्छी बात, यहाँ पर फिंगरप्रिंट रीडर भी दिया हुआ है, बैकलिट कीबोर्ड भी दिया हुआ है। तो साठ हज़ार रुपये का अगर आपका बजट है तो ये लैपटॉप लेना सबसे बेहतरीन हो सकता है। अब यहाँ पर एस डी कार्ड रीडर नहीं दिया गया है, तो कुछ ना कुछ कमी हमेशा छोड़ दी जाती है। एक परफेक्ट लैपटॉप का कॉम्बिनेशन मिलता ही नहीं कि जहाँ हमें जो चाहिए सब कुछ मिल जाए, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है एक्चुअली। <laughs> एनीवेज, अगला एक और लैपटॉप मैं आपको बताना चाहूँगा, और ये जो है ना टॉप पिक रहेगा। अगर मुझे साठ हज़ार के प्राइस रेंज में कोई लैपटॉप आज की डेट में ख़रीदना हो HP की तरफ से, तो मैं इसे ख़रीदना चाहूँगा अगर मेरा बजट साठ हज़ार तक है। पचास हज़ार में मैं पहले ही बता चुका हूँ, साठ हज़ार के बजट में ये laptop F Q one zero eighty three A U is the best one, क्योंकि यहाँ पर Ryzen seven fifty seven hundred U processor है, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, ये आठ कोर काफ़ी अच्छा है। और उसके साथ में आपको आठ जी बी की रैम मिल जाती है, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी मिल जाती है।
एम एस ऑफिस वगैरह वो सब कुछ तो आता ही है आजकल सभी लैपटॉप में। आई पी एस डिस्प्ले भी यहाँ पे मिल जाता है, प्लस यहाँ पे वाईफाई सिक्स भी लगा हुआ है। इन सब के साथ में यहाँ पर मुझे एस डी कार्ड का पोर्ट भी मिल रहा है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। मतलब यहाँ पर जितनी चीज़ें चाहिए वो सब कुछ यहाँ पर मिल रही है। तो ये लैपटॉप साठ हज़ार रुपये में एकदम टॉप पिक रहेगा। HP की तरफ से लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, आप जाकर वहाँ से चेकआउट जरूर कर लेना। अगला एक फाइनल लैपटॉप मैं और आपको बताना चाहूँगा, इनकेस अगर आपको इंटेल का ही प्रोसेसर पे जाना है तो ये लैपटॉप काफ़ी सही रहेगा HP की तरफ से। यहाँ पर लगा हुआ है इंटेल का आई फाइव इलेवेंथ जनरेशन का processor F Q four zero twenty two T U. ये काफ़ी अच्छा सा लैपटॉप रहेगा अगर आप खरीदते हो। पंद्रह इंच का लैपटॉप है, पाँच सौ बारह जी बी की एस डी है। यहाँ पर थर्टी टू जी बी की इंटेल ऑप्टेन मेमोरी भी मिलती है, तो यहाँ पे रैम से थोड़ा सा यहाँ सपोर्ट मिल जाएगा, तो मतलब आप बेटर मल्टीटास्किंग भी कर पाओगे, इसीलिए मैंने इसे रखा। एक और लैपटॉप है जो इंटेल आई फाइव के साथ में ही आता है, ऑलमोस्ट पचपन छप्पन हज़ार के प्राइस पे, वो है thirty five one seven T U H P की तरफ से। उसका एक मैंने वीडियो बनाया था, आप जाकर वो पुराना वीडियो चेक कर सकते हो। लेकिन उसमें क्या प्रॉब्लम थी, उस पर ऐसे ऑप्टेन मेमोरी करके कुछ नहीं मिल रहा था। अब उतने ही प्राइस पे अगर एक ऑप्टेन मेमोरी भी मिल रही है लैपटॉप में तो वो लेना ज़्यादा बेटर रहेगा, आपको मल्टीटास्किंग में सपोर्ट मिल जाएगा। आपको थर्टी टू जी बी का ऑप्टेन मेमोरी मिल रहा है, तो जो ऐप्स लोड होने का टाइम है, ज़्यादा ऐप्स खोल के एक बार में रख लेना, वो चीज़ पॉसिबल हो पाएगी। उस लैपटॉप में वो चीज़ पॉसिबल नहीं हो पाएगी, लेकिन इस लैपटॉप में पॉसिबल हो पाएगी। अब क्योंकि सेम प्राइस पॉइंट पे ये वाला लैपटॉप अवेलेबल है, इसलिए उसको मैंने यहाँ लिस्ट में नहीं रखा है। वो भी लैपटॉप अच्छा है, ऐसा नहीं कि वो कुछ ख़राब है उसमें, लेकिन ये लैपटॉप ज़्यादा बेटर रहेगा, आपको Value For Money यहाँ इस लैपटॉप में मिल जाएगी, ना कि पुराने वाले में। सारे लैपटॉप का लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, जाकर आप चेक कर लेना। और मेरी वेबसाइट TechZonical डॉट इन पे भी ये सब कुछ आपको डिटेल्स मिल जाएंगे। और मैं अपने वेबसाइट पे कुछ और भी ऐसे ब्रांड स्पेसिफिक जो है लैपटॉप्स की लिस्ट आपको बनाकर वहाँ पर रेडी कर दूँगा कुछ दिनों में। तब मैं वैसे वीडियोस भी लेके आ जाऊंगा, जैसे कि मैं एक best Dell laptop, best HP laptop हो गया और बेस्ट लिनोवो, बेस्ट एसस, सभी का एक लिस्ट मैं वहाँ पर अपडेट कर दूंगा, तो वो भी वीडियोस आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियोस में कुछ और भी ऐसे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए good bye, thanks for watching, will see you again there.